जेह इंसातियो, स्वागत है आप सभी का क्लास 24 पर अभी CHSL के एक्जाम्स में क्लोस टेस्ट आ रहा है कॉम्प्रियेंशन से थोड़ा सा ये टफ होता है अगर हम पैसिज की बात करें जिसे हम लोग अंसीन पैसिज या रीडिंग कॉम्प्रियेंशन कहते हैं चाहे उसे हम अंसीन पैसिज बोलें चाहे उसे हम रीडिंग कॉम्प्रियेंशन बोलें या फिर सिंपली से हम पैसिज भी कह सकते हैं इससे थोड़ा सा टफ होता है अपना क्लोस टेस्ट क्लोस टेस्ट में होता क्या है जब भी आपके सामने कोई पैसिज होगा तो इस PASSES में क्या करेंगे, बीच-बीच में ब्लैंक दे देते हैं पहले हम लोग fill in the blanks करते थे, बचपन में एक sentence वाला, अभी भी एक sentence वाला fill in the blanks आता है लेकिन अगर एक PASSES में blank दे दिये जाने, तो आपको पूरे PASSES को समझ कर इनके जवाब देने होते हैं अब आपसे पैसे दो तरह से पूछे जा सकते हैं क्रोस्टेस पहला टाइप आपका क्या होगा टाइप वन टाइप वन में आपके सामने कोई चैप्टर उठा लेंगे वो जिसके ज़्यादा चांचेज रहते हैं पूछे जाने की कई वार क्या होता है कि वो वर्ड वेस दे देते हैं कोई स्टोरी है और उसमें कोई वर्ड फिल करने आपको ये थोड़ा सा आपके लिए टफ हो जाता है इसको कैसे समझेंगे इसको समझने के लिए थोड़ा सा आपको ध्यान, लोग प्रेपोजिशन से रिलेटेड आया, तो आपको प्रेपोजिशन की जानकारी होनी चाहिए, आर्टिकल से रिलेटेड आया, तो फिर आपको आर्टिकल की जानकारी होनी चाहिए, वर्ब में टेंस वाल आएगा, तो आ अपना topic पर waste हो गया इसके बाद आता है word waste मन इजे कोई sentence है मैंने लिखा we had was that movie last night it was अब यहाँ पर आपके पास option है one all option है good option है remarkable और option है none of these ज़रूरी नहीं है कि हर जगे पर आपको words भरने ही पर जाए अब movie या तो अच्छी हो सकती या movie खराब हो सकती है movie remarkable नहीं हो सकती यादगार नहीं हो सकती यादगार कोई task होते हैं कोई contest होता है जहाँ पर प्रतियोगिता हो रही हो good इंसान जब किसी काम को करता है वो अच्छे या बुरे हो सकते हैं movie या तो अच्छी होगी या बुरी होगी या तो boring होगी या interesting होगी banal का मतलब क्या होता है boring तो सब्दों की connectivity आपको आनी चाहिए माल लीजिए कि हमने यहीं पर ऐसे लिख दिया कि I have talent to drive the car in jig-zag path on jig-zag मेरे अंदर यह talent है कि हम jig-zag path पर गाड़ी को चला लेते हैं अब talent word यहां पर गलत है क्या होना चाहिए skill क्योंकि ऐसा तो नहीं कि बच्छपन में पैदा होते ही हमने गाड़ी चलाना शुरू कर दिया था गाड़ी हमने अपनी मेहनत से चलाना सीखा होगा और जिस चीज को हम अपनी मेहनत के द्वारा सीखते हैं उसके लिए हम skill word का प्रयोग करते हैं कौन सा सब्दी उच करते हैं? Skill और जो हमारे लिए जन्म जात जो हमारे पास बच्पन से ही quality होती है वो talent होता है कुछ तो इन सब्दों में परिवर्तन करके आपको ध्यान रखना चाहिए बाकि आपको पाट्सो पिस पीस भी अच्छे से पहचानना चाहिए कि adjective कौन सा सब्द होगा noun adverb ये भी आपको पहचानने आने चाहिए सबसे important चीज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ये हैं कि भले ही ये पैसिज है इसमें भी grammatical terms का use होता है इसमें भी grammatical चीजों का प्रयोग होता है यहाँ पर भी grammar की छत्रचाया रहती है और अगर grammar की छत्रचाया में रहोगे तो कभी close test आपसे गलत हो ही नहीं सकता close test गलत होने का केवल और केवल एकमातर reason यही होता है कि close test को आप उस तरीके से नहीं पढ़ते हो जैसे उसको पढ़ना चाहिए उसमें भी ये subject verb agreement उसका use होता है उसमें भी tense का proper ध्यान रखना चाहिए उसमें भी verb की form का ध्यान रखना है ये केवल तीन चीज़ें आप ध्यान रख लो कोई भी पैसे गलत नहीं होगा close test का एक भी question गलत नहीं होगा एक भी question गलत नहीं होगा अगर हम आप से कहें कि कोई पैसे ऐसा है जो मान लीजिये की social evils पर है सामाजिक बुराई पर है तो उसमें बातें के बल सामाजिक बुराई की ही तो की गई होगी मतब उस पैसे का जो motive है वो या तो किसी बुराई के बारे में explain करना है उसकी अच्छा ही बताना है उसकी बुराई बताना है तो अगर sentence ऐसा जा रहा है जिसमें not का use है तो already वो negative है तो word आपका फिर positive होगा sentence में not नहीं है तो हो सकता उसमें negative word भी use कर ले यही points हैं जिन पर trust नहीं करते हो आप लोग इन पर भरोसा भी नहीं करते हो आपको लगता रहे यह भी सच में काम आएगा क्या यह सच में use होगा क्या यह सच में use हो सकता है क्या और वही चीजें खेल कर जाती है तो close test में grammatical चीजों पर भी ध्यान रखना है word waste अगर close test आ रहा है तो उसमें cable और cable आपको किस चीज का ध्यान रखना है और मुझे पूरी उमीद है आप इनकी practice करना चाओ तो आप English with Sanjeeb sir हमारे इस YouTube चैनल को subscribe कर सकते हो इस पर केवल English की class होती है यहाँ पर class 24 पर सारे subject की class आपको मिल जाएंगी English with Sanjeeb sir पर केवल आपको English की classes मिलेंगी वहाँ पर इसकी practice रोज रात को 9 बजे सुबह साड़े 8 बजे वो क्या है बई ऐसा तो नहीं है कि केवल close test close test हलग एक दुनिया है उसको पढ़ेंगे यह grammar की class हो गई और एक session वहाँ पर होता है practice का तो उन चीजों को पढ़के हम अपनी तयारी को मजबूत कर सकते हैं अपनी तयारी को complete कर सकते हैं ठीक है तो मिलते हैं अपनी अपनी classes में इनकी practice करो और CHSL में इसका बहुत बड़ा contribution है उस contribution के साहरे आप exam को crack रो सकते हो Thank you, चाहिए